नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel learn from home पर। दोस्तों, आज की क्लास हमारी रहने वाली है भारतीय राज्य व्यवस्था के ऊपर, यानी कि इंडियन Polity के ऊपर। इसमें हम लोग 2000 ईस्वी के बाद जितने भी Bihar Police के द्वारा एग्ज़ाम कराए गए हैं वर्तमान तक, उसके सारे एग्ज़ाम के पीवाईक्यू यानी कि Previous Year Question, जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं सारे के Polity के क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं विथ फुल डिटेल्स। इससे पहले मैंने और भी सब्जेक्ट्स का करा रखा है, तो आप चैनल के प्लेलिस्ट को ज़रूर विजिट करेंगे बाकी सब्जेक्ट को कवर करने के लिए। तो दोस्तों, आज की क्लास में आपका Polity का भय पूरी तरह से ख़त्म होने वाला है। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो जितने भी भाई बहन हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं, उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक कर लें और अपने ग्रुप में ज़रूर शेयर करें। सब तो Polity का दोस्तों हमारा पहला टॉपिक है संवैधानिक विकास एवं विशेषताएं। तो इसका पहला प्रश्न है, विश्व में किस देश में सर्वप्रथम लिखित संविधान लागू हुआ था? तो ये है दोस्तों अमेरिका। अमेरिका में सबसे पहले लिखित संविधान को लागू किया गया था। विश्व का सर्वप्रथम लिखित संविधान संयुक्त राज्य अमेरिका में सत्रह सौ नवासी ईस्वी में लागू किया गया था, जबकि विश्व का सर्वाधिक विस्तृत संविधान भारत का संविधान है, जिसे 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के संप्रभु कौन हैं? तो भारत के संप्रभु हैं दोस्तों भारत के लोग। भारत के संप्रभु भारत के लोग हैं। भारतीय संविधान सभी स्रोतों का आधार है। भारतीय संविधान में संप्रभु से तात्पर्य सर्वोच्च सत्ता से है, अर्थात भारतीय जनता को अपने प्रत्येक मामले में निर्णय लेने की सर्वोच्च अधिकार है। भारतीय संविधान में जनता ही सर्वश्रेष्ठ है। अगला प्रश्न है हमारा दोस्तों, संविधान की कौन सी विशेषता वास्तविक रूप से संघात्मक नहीं है? तो ये एकीकृत न्यायपालिका जो है ये संघात्मक नहीं है। भारतीय संविधान में एकीकृत न्यायपालिका संविधान के एकात्मक स्वरूप का लक्षण है। भारतीय संविधान के संघात्मक व एकात्मक लक्षण निम्नलिखित हैं। तो संघात्मक लक्षण जो है दोस्तों, यह है संविधान की सर्वोच्चता। दूसरा लक्षण है केंद्र राज्य में शक्तियों का विभाजन, और तीसरा लक्षण है स्वतंत्र न्यायपालिका, और चौथा लक्षण है दोहरी नागरिकता। ये सारे जो है संघात्मक लक्षण हैं। एकात्मक लक्षण जो है दोस्तों, यह है एका एकल नागरिकता, एक ही संविधान, केंद्र को राज्यों की सीमा परिवर्तन का अधिकार, चौथा है राज्यपाल की नियुक्ति, संकट काल में राज्यों के अधिकार का निम्नीकरण आदि।
एक्स्ट्रा पॉइंट्स को बिल्कुल ध्यान से समझिएगा दोस्तों, यही बुलेट पॉइंट्स जो है आपकी तैयारी को बूस्ट अप करेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में कितने अध्याय हैं? तो भारतीय संविधान में कुल 22 भाग हैं, जिसको अध्याय कहा जाता है दोस्तों। वर्तमान में भारतीय संविधान में 22 भाग, 12 अनुसूची एवं तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद हैं। भारत का संविधान भारत का सर्वोच्च विधान है, जो संविधान सभा द्वारा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत हुआ तथा 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया। भारत का संविधान किसी गणतांत्रिक देश का सबसे लंबा संविधान है। भारतीय संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर थे। इनको भारतीय संविधान का जनक कहा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान की उद्देशिका में न्याय शब्द के लिए निम्नलिखित में से किस रूप का उल्लेख नहीं है? तो ये कानूनी रूप का उल्लेख नहीं है। भारतीय संविधान की उद्देशिका में सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय का वर्णन किया गया है, इसमें कानूनी न्याय का वर्णन नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा विषय भारतीय संविधान के अनुसार संघीय सूची में सम्मिलित नहीं है? तो यह है स्थानीय शासन। स्थानीय शासन जो है संघीय सूची में शामिल नहीं है। भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची में तीन सूचियां यथा संघ सूची, राज्य सूची एवं समवर्ती सूची है। संघ सूची में दिए गए विषय पर केंद्र सरकार कानून बनाती है। संविधान के लागू होने के समय इसमें संतानवे विषय थे, वर्तमान में इसमें सौ विषय हैं, जैसे रक्षा, railway, reserve bank of India, परमाणु ऊर्जा, नागरिकता, जनगणना आदि। स्थानीय शासन राज्य सूची का विषय है। अगला प्रश्न है दोस्तों, विश्व का प्रथम लिखित संविधान किस देश का है? तो यह है यूएसए का। विश्व का प्रथम लिखित संविधान यूएसए का है। इसे सत्रह सौ नवासी ईस्वी में लागू किया गया था। यूएसए विश्व का प्रथम लोकतांत्रिक देश है। इसमें मूल रूप से सात अनुच्छेद हैं। यूएसए में अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था है, ये भी आप ध्यान में रखेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा, निम्न में से कौन सा भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है? तो इसमें से प्रतिबद्ध न्यायपालिका ये भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है। लिखित संविधान और संविधान की सर्वोच्चता, मौलिक अधिकार तथा नीति निर्देशक सिद्धांत भारतीय संविधान की विशेषताएं हैं, जबकि प्रतिबद्ध न्यायपालिका संविधान की विशेषता नहीं है। भारतीय संविधान में स्वतंत्र न्यायपालिका का प्रावधान किया गया है एवं न्यायपालिका संविधान का संरक्षक भी है। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा, निम्न में से कौन सा कथन भारतीय संविधान की प्रस्तावना के संबंध में सही नहीं है? तो ये प्रस्तावना में अभी तक सिर्फ दो ही बार संशोधन किया गया है, ये सत्य नहीं है।
प्रस्तावना में अभी मात्र एक ही बार संशोधन किया गया है, अतः कथन डी जो है सही नहीं है। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के तहत प्रस्तावना में समाजवादी, पंथ निरपेक्ष तथा अखंडता शब्द जोड़े गए थे। संविधान की प्रस्तावना पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा तैयार किए गए उद्देश्य प्रस्ताव पर आधारित है, जिसे 22 जनवरी 1947 को संविधान सभा द्वारा अपनाया गया था। इसे भारतीय संविधान की आत्मा कहा जाता है, ये आप ध्यान में रखेंगे। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहा जाता है? तो ये उद्देशिका जो है ये भारतीय संविधान की आत्मा कहा जाता है। भारतीय संविधान में निहित प्रस्तावना या उद्देशिका को भारतीय संविधान की आत्मा कहा जाता है, क्योंकि प्रस्तावना में मूल दर्शन और राजनीति, धार्मिक और नैतिक मूल्यों का उल्लेख है, जो हमारे संविधान का आधार है। संविधान सभा के सदस्य पंडित ठाकुर दास भार्गव ने संविधान की प्रस्तावना को संविधान की आत्मा कहा है, जबकि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 को संविधान का हृदय और आत्मा के रूप में वर्णित किया है। तो आप ये बात ध्यान में रखेंगे दोस्तों, ठाकुर दास भार्गव ने प्रस्तावना को संविधान की आत्मा कहा था और बाबा साहब अंबेडकर ने कहा था अनुच्छेद 32 को। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा, संविधान सभा ने संविधान का निर्माण कब पूर्ण किया था? तो ये किया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। संविधान सभा ने संविधान का निर्माण 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पूर्ण किया। संविधान निर्माण की प्रक्रिया में कुल दो वर्ष 11 माह और 18 दिन लगे। संविधान के प्रारूप पर कुल 114 दिन बहस हुई। संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है? तो यह एक अलिखित संविधान है, ये विशेषता नहीं है। भारतीय संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। इसे बनने में दो साल ग्यारह माह अठारह दिन का समय लगा था। इसमें विश्व के विभिन्न देशों के संविधानों का स्रोत है। यह संघीय सरकार की स्थापना करता है। यह संविधान सरकार के संसदीय स्वरूप का प्रावधान करता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत का संविधान लिखित और जो है संघीय है। तो इसमें से जो राइट आंसर होगा दोस्तों, एक और दो हो जाएगा।
भारत भारतीय संविधान विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है। साथ ही इसमें संघात्मक शासन व्यवस्था के सभी विशेषताएं मौजूद है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ राज्यपालों की नियुक्ति, आपातकाल संबंधी प्रावधान आदि एकात्मक शासन व्यवस्था की भी विशेषताएं मौजूद है। इस प्रकार भारतीय संविधान मूलतः संघीय है। भारतीय संविधान 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मर्पित किया गया। भारतीय संविधान पूर्ण रूप से 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत एक कैसा राष्ट्र है? तो भारत एक जो है पंथ निरपेक्ष राष्ट्र है। भारत एक पंथ निरपेक्ष राष्ट्र है। भारतीय संविधान में पंथ निरपेक्षता को परिभाषित करते हुए बयालीसवें संविधान अधिनियम 1976 द्वारा इसकी प्रस्तावना में पंथ निरपेक्षता शब्द को जोड़ा गया। यहाँ पंथ निरपेक्षता का अर्थ है कि भारत सरकार धर्म के मामले में तटस्थ रहेगी, उसका अपना कोई भी धर्म, धार्मिक पंथ नहीं होगा तथा देश में सभी नागरिकों को अपनी इच्छा के अनुसार धार्मिक उपासना का अधिकार होगा। भारत सरकार न तो किसी धर्म पंथ का पक्ष लेगी और न ही किसी धार्मिक पंथ का विरोध करेगी। पंथ निरपेक्ष राज्य धर्म के आधार पर किसी नागरिक से भेदभाव न कर प्रत्येक व्यक्ति के साथ समान व्यवहार करता है। भारत का संविधान किसी धर्म विशेष से जुड़ा हुआ नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत का संविधान कब अपनाया गया? तो ये अपनाया गया 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत का संविधान सभा ने औपचारिक रूप से भारत के संविधान को अपनाया, जो 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ। प्रत्येक वर्ष 26 नवंबर को एक संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो 26 नवंबर को दोस्तों हम लोग संविधान दिवस मनाते हैं। वर्ष 1934 में एस एन रॉय ने पहली बार भारतीय संविधान सभा के विचार का प्रस्ताव रखा। यहाँ एस एन रॉय नहीं होगा दोस्तों, यहाँ पर एम एन रॉय होगा, ये आप ध्यान में रखिएगा। मानवेंद्र नाथ रॉय इनका पूरा नाम था। अगला टॉपिक है हमारा दोस्तों भारतीय संविधान के स्रोत, सोर्स ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। आइए इसके सारे प्रश्नों को करते हैं। पहला प्रश्न है इसमें, भारतीय संविधान में संसदीय लोकतंत्र तथा न्यायिक सर्वोच्चता किस देश से अंगीकार किए गए हैं? तो ये अंगीकार किए गए हैं ब्रिटेन एवं यूएसए से। भारत का संविधान हमारे देश में लोकतंत्र की रीढ़ है। संविधान सभा ने 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान को अपनाया था।
जो 26 जनवरी 1950 को पूर्ण रूप से लागू हुआ। भारतीय संविधान के प्रमुख स्रोत जो है निम्नलिखित हैं। अमेरिका से जो दोस्तों लिया गया है प्रस्तावना, मौलिक अधिकार, न्यायपालिका की स्वतंत्रता और निर्वाचन मंडल, ये सारे हमने अमेरिका से लिए हैं। ब्रिटिश संविधान से दोस्तों हमने क्या-क्या लिया है? भारत सरकार का संसदीय स्वरूप और एकल नागरिकता, ये हमने ब्रिटिश संविधान से लिया है। कनाडा से हमने लिया है संघीय प्रणाली और आयरलैंड से लिया है राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, भारतीय संविधान को केंद्रीकृत प्रवृत्तियों वाला संघ के रूप में किसने परिभाषित किया था? तो ये परिभाषित किया था आइवर जेनिंग्स ने। भारतीय संविधान को केंद्रीकृत प्रवृत्तियों वाला संघ के रूप में आइवर जेनिंग्स ने परिभाषित किया था। इन्होंने भारतीय संविधान को विश्व का विशालतम संविधान भी कहा था। आइवर जेनिंग्स ने भारतीय संविधान को वकीलों का स्वर्ग कहा है। अगला प्रश्न है हमारा दोस्तों, सूची वन को सूची टू से मेल करना है और कूट में दिए गए उत्तर को चुनना है। तो हम लोग सीधा ही चलते हैं इसके सुमेलन पे। तो इसका सुमेलन कुछ इस प्रकार है दोस्तों, मौलिक अधिकार जो है हमने अमेरिका का अधिकार पत्र से लिया है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को आयरिश संविधान से लिया है और संसदीय सरकार जो है हमने ब्रिटिश संविधान से लिया है। केंद्र का राज्य से संबंध हमने कनाडा के संविधान से लिया है। अगला प्रश्न है हमारा दोस्तों, भारतीय संविधान में प्रस्तावना को किस संविधान से लिया गया है? तो प्रस्तावना को दोस्तों अमेरिका के संविधान से लिया गया है। भारतीय संविधान में प्रस्तावना का प्रारूप अमेरिका के संविधान से लिया गया है, जबकि प्रस्तावना की भाषा ऑस्ट्रेलिया से ली गई है, ऑस्ट्रेलियन संविधान से। भारत के संविधान निर्माण में अमेरिका के संविधान के लिए लिए गए कुछ अन्य प्रावधान हैं जिसको आप देख लें। मौलिक अधिकार ये अमेरिका से लिया गया है, न्यायिक पुनरावलोकन, संविधान की सर्वोच्चता, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, राष्ट्रपति एवं उस पर महाभियोग, उपराष्ट्रपति, उच्चतम एवं उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों को हटाने की विधि एवं वित्तीय आपात, ये सभी हमने अमेरिकन संविधान से लिया है। अगला प्रश्न है हमारा दोस्तों, भारत में न्यायिक पुनरीक्षण जुडिशियल रिव्यू की संकल्पना किस देश के संविधान से ली गई है? तो ये लिया गया है संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से। भारत में न्यायिक पुनरीक्षण की संकल्पना संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से ली गई है। इसके अतिरिक्त प्रस्तावना, मौलिक अधिकार, संविधान की सर्वोच्चता, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, निर्वाचित राष्ट्रपति एवं उस पर महाभियोग, उपराष्ट्रपति, उच्चतम एवं उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों को हटाने की विधि आदि को भी संयुक्त राज्य अमेरिका से ग्रहण किया गया है।
अगला टॉपिक है दोस्तों हमारा संघ एवं राज्य क्षेत्र, यूनियन एंड स्टेट टेरिटरी। आइए इसके प्रश्नों को देख लेते हैं। पहला इसका प्रश्न है, भारत का संविधान भारत को वर्णित करता है, तो ये राज्यों के संघ के रूप में वर्णित करता है। भारतीय संविधान के भाग एक, जो कि अनुच्छेद से एक से चार तक में संघ और उसके राज्य क्षेत्रों के बारे में वर्णन है। अनुच्छेद एक के अनुसार भारत राज्यों का एक संघ है। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा, झारखंड देश का कौन सा राज्य है? तो झारखंड जो है हमारे देश का अट्ठाईसवां राज्य है। झारखंड राज्य का गठन 15 नवंबर 2000 ईस्वी को हुआ था। यह पहले बिहार राज्य का हिस्सा था। यह अट्ठाईसवें राज्य के रूप में अस्तित्व में आया। इसकी राजधानी रांची है। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का संघीय क्षेत्र है? तो ये दादर नगर हवेली जो है ये भारत का संघीय क्षेत्र है। दादर नगर हवेली भारत का संघीय क्षेत्र केंद्र शासित प्रदेश है। वर्तमान में भारत में 28 राज्य एवं 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। आठवां व नौवां केंद्र शासित प्रदेश जो है जम्मू कश्मीर एवं लद्दाख है, जिसे अगस्त 2019 में अनुच्छेद 370 को निरस्त करके बनाया गया। उल्लेखनीय है कि दमन दीव और दादर नगर हवेली के विलय हो जाने के पश्चात केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या आठ हो गई। तो ये आठ और नौ बना था, लेकिन दो को जब मिला दिया गया दोस्तों तो यहाँ पे दो घट गया, तो ये हो गया आ, दो जो है एक हो गया, तो आठ हो गया टोटल। अगला प्रश्न है हमारा, संघात्मक सरकार में क्या होता है? तो संघात्मक सरकार में शक्तियों का विकेंद्रीकरण होता है। संघात्मक सरकार में संविधान का लिखित होना आवश्यक है। यह दोहरी नागरिकता के सिद्धांत पर आधारित होता है तथा शक्तियों का बंटवारा केंद्र व राज्य के प्रांतीय सरकारों के मध्य होता है। संघात्मक सरकार ही द्विसदनीय विधानमंडल की व्यवस्था करती है। संघात्मक शासन में विषयों का स्पष्ट विभाजन होता है। इसमें राष्ट्रीय महत्व के विषय केंद्रीय सरकार के पास और कम महत्व या राज्य से संबंधित विषय जो है राज्य के पास होता है। संघात्मक शासन व्यवस्था में न्यायपालिका स्वतंत्र तथा सर्वोच्च होती है। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा, भारतीय राज्यों का आज़ादी के बाद पुनर्गठन मुख्यतः जिस आधार पर किया गया था वो क्या है? तो ये किया गया था दोस्तों भाषाई आधार पर। भारतीय राज्यों का आज़ादी के बाद पुनर्गठन मुख्यतः भाषाई आधार पर किया गया था। भाषाई आधार पर गठित होने वाला प्रथम राज्य आंध्र प्रदेश था। आंध्र प्रदेश के निर्माण से अन्य क्षेत्रों से भी भाषा के आधार पर राज्य बनाने की मांग उठने लगी। इसके कारण भारत सरकार को दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन में एक तीन सदस्यीय राज्य पुनर्गठन आयोग फजल अली की अध्यक्षता में गठित करना पड़ा। इसके अन्य दो सदस्य थे के एम पणिक्कर और एच एन कुंजरू। इसने अपनी रिपोर्ट 1955 में पेश की और इस बात को व्यापक रूप से स्वीकार किया कि राज्यों के पुनर्गठन में भाषा को मुख्य आधार बनाया जाना चाहिए, लेकिन इसने एक राज्य एक भाषा के सिद्धांत को अस्वीकार कर दिया। अगला प्रश्न है हमारा, संघ और राज्यों के मध्य विपत्रों के वितरण साइबर कानून किस सूची में आते हैं? तो ये आते हैं दोस्तों समवर्ती सूची में। संघ और राज्यों के मध्य विपत्रों के वितरण साइबर कानून समवर्ती सूची में आते हैं। भारतीय संविधान में संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची को सातवीं अनुसूची के अंतर्गत परिभाषित किया गया है। अगला प्रश्न है भारत एक, तो भारत एक जो है दोस्तों राज्यों का संघ है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक के अनुसार इंडिया अर्थात भारत राज्यों का एक संघ है जिसमें किसी भी राज्य को संघ से अलग होने की अनुमति नहीं है। अगला प्रश्न है हमारा, संघवाद का अर्थ क्या है? तो संघवाद का अर्थ होता है दोस्तों संघ और राज्य के बीच सत्ता का विकेंद्रीकरण। संघवाद का अर्थ है संघ और राज्य के बीच सत्ता का विकेंद्रीकरण। संघवाद जो फेडरलिज्म होता है, शब्द की उत्पत्ति लैटिन शब्द फेडस से हुई है, जिसका अर्थ है एक प्रकार का समझौता। यह सरकारों के बीच सत्ता साझा करने और उससे संबंधित क्षेत्रों को नियंत्रित करने हेतु एक समझौता है। संघवाद सरकार का वह रूप है जिसमें देश के भीतर सरकार के कम से कम दो स्तर मौजूद हैं, पहला केंद्रीय स्तर और दूसरा स्थानीय या राज्य स्तर। भारत की स्थिति में संघवाद का स्थानीय, केंद्रीय और राज्यों, राज्य सरकारों के मध्य अधिकारों के वितरण के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। अगला टॉपिक है हमारा अनुच्छेद एवं अनुसूचियां, आर्टिकल्स एंड शेड्यूल्स। इसका पहला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान के निम्न में से कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत नागरिक अपने मौलिक अधिकार की रक्षा के लिए उच्च न्यायालय में याचिका दायर कर सकते हैं? तो ये है दोस्तों अनुच्छेद 226। भारतीय भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय तथा अनुच्छेद 226 के अंतर्गत उच्च न्यायालय में नागरिक अपने मौलिक अधिकार की रक्षा के लिए याचिका दायर कर सकते हैं। बत्तीस बत्तीस के अंतर्गत दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय और 226 के अंतर्गत उच्च न्यायालय, ये आप ध्यान में रखेंगे। अनुच्छेद 222 की बात करें तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय में स्थानांतरण का प्रावधान है। अनुच्छेद 224 जो है यह उच्च न्यायालय के अपर या कार्यकारी न्यायाधीश के रूप में नियुक्ति का प्रावधान है।
अगला प्रश्न दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद कुछ राज्यों को संघ से अनुदान का प्रावधान करता है? तो ये है अनुच्छेद 275। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 275 में कुछ राज्यों को संघ से अनुदान दिए जाने का प्रावधान उल्लेखित है। केंद्र सरकार द्वारा संसद द्वारा अनुमोदित की गई ऐसी अनुदान राशि भारत की संचित निधि पर आधारित होगी या भारित होगी, ठीक है। अनुच्छेद 275 वृत्तियों, व्यापारों, आजीविकाओं और नियोजनों पर कर से संबंधित है। अनुच्छेद 277 का संबंध जमा पूंजी से है। अनुच्छेद 278 को सातवीं संविधान संशोधन द्वारा समाप्त कर दिया गया था, ये भी आप ध्यान में रखेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद कुछ मामलों का उच्च न्यायालय में स्थानांतरण से संबंधित है? तो ये है दोस्तों अनुच्छेद 228। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 228 कुछ मामलों का उच्च न्यायालय में अंतरण या स्थानांतरण से संबंधित है। इस प्रावधान के अनुसार किसी अधीनस्थ न्यायालय में संविधान के निर्वाचन से संबंधित कोई मामला लंबित हो तो ऐसे मामलों को उच्च न्यायालय अपने पास स्थानांतरित कर लेगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, सही सुमेलित करने वाला है। तो इसमें ग्राम पंचायत अनुच्छेद 40 में दिया गया है, समान नागरिक संहिता 44 में, कृषि पशुपालन 48 में और कार्यपालिका न्यायपालिका जो है पृथक्करण अनुच्छेद 50 में है। तो संविधान के भाग चार में अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक राज्य का नीति निदेशक तत्वों का प्रावधान है। इन अनुच्छेदों से संबंधित प्रावधानों का सही सुमेलन दिया गया है दोस्तों। ग्राम पंचायत का गठन अनुच्छेद 40 में है, समान नागरिक संहिता अनुच्छेद 44 में है, कृषि पशुपालन अनुच्छेद 48 में है और कार्यपालिका न्यायपालिका का पृथक्करण जो है अनुच्छेद 50 में दिया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों हमारा, अनुच्छेद 370 का संबंध किस राज्य के विशेष प्रावधान से है? तो यह है जम्मू कश्मीर के विशेष प्रावधान से संबंधित है। प्रश्न काल के समय जब यह प्रश्न पूछा गया था उस समय जो है जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद 370 के तहत विशेषाधिकार का प्रावधान था, लेकिन 31 अक्टूबर 2019 ईस्वी से जम्मू कश्मीर राज्य से अनुच्छेद 370 को हटाकर राज्य को दो केंद्र शासित प्रदेशों जम्मू कश्मीर और लद्दाख में बांट दिया गया। तो ये डेट आप ध्यान में रखेंगे दोस्तों, 31 अक्टूबर 2019। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में स्वतंत्रता का अधिकार से संबंधित आर्टिकल की संख्या कितनी है? तो ये है दोस्तों 19।
भारतीय संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद 12 से अनुच्छेद 35 तक मौलिक अधिकार का वर्णन किया गया है। यह अमेरिका के संविधान से लिया गया है। भारतीय संविधान के भाग तीन को भारत का अधिकार पत्र यानी मैग्ना कार्टा कहा जाता है। वर्तमान में मौलिक अधिकारों की संख्या कुल छह है, जो कि निम्नलिखित है। आइए देखते हैं। तो पहला है समता का अधिकार, जो कि अनुच्छेद 14 से 18 तक है। अनुच्छेद 19 से 22 तक जो है स्वतंत्रता का अधिकार दिया हुआ है। फिर है शोषण के विरुद्ध अधिकार, जो कि अनुच्छेद 23 से 24 तक है। उसके बाद धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है, जो कि अनुच्छेद 25 से 28 तक है। फिर है दोस्तों सांस्कृतिक एवं शिक्षा संबंधी अधिकार, यह अनुच्छेद 29 से 30 में दिया गया है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद 32 में है। अगला प्रश्न है हमारा, भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची भाषाओं का उल्लेख करती है? तो ये है दोस्तों आठवीं अनुसूची, जिसमें भाषाएं दी गई है। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में भारत की 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया है। चौथी अनुसूची में राज्य एवं संघीय क्षेत्रों का राज्यसभा में प्रतिनिधित्व, अनुसूची 10 में दल बदल संबंधी, अनुसूची 12 में शहरी क्षेत्र से स्थानीय स्वशासन संस्थाओं के विषय में वर्णन किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान के ग्यारहवीं अनुसूची के अंतर्गत पंचायत के उनतीस कार्यों का संबंध किस अनुच्छेद से है? तो ये अनुच्छेद 243 के जी से संबंधित है दोस्तों। भारतीय संविधान के ग्यारहवीं अनुसूची के अंतर्गत पंचायत के उनतीस कार्यों का संबंध अनुच्छेद 243 के जी से है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा ग्यारहवीं अनुसूची में जोड़ी गई और इसके तहत पंचायतों के अंतर्गत उनतीस विषयों की सूची की व्यवस्था की गई। मूल संविधान में भाग नौ के अंतर्गत पंचायती राज से संबंधित उपबंधों की चर्चा की गई है। भाग नौ में पंचायतें शीर्षक के तहत अनुच्छेद 243 से 243 के मूर्धन्य नौ तक पंचायती राज से संबंधित उपबंध निर्देशित हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, धन विधेयक की परिभाषा का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? तो ये किया गया है अनुच्छेद 110 में। धन विधेयक की परिभाषा का प्रावधान भारतीय संविधान के अनुच्छेद 110 में किया गया है। इसे केवल राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बाद ही प्रस्तुत किया जा सकता है। धन विधेयक को राज्यसभा अस्वीकृत या संशोधित नहीं कर सकती है। राज्यसभा चौदह दिनों की अधिकतम अवधि के लिए धन विधेयक को रोक सकती है।
अनुच्छेद 108 जो है दोस्तों, इसमें दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान दिया गया है। अनुच्छेद 109 में धन विधेयकों के संबंध में विशेष प्रक्रिया के बारे में बताया गया है। अनुच्छेद 117 जो है, इसमें वित्तीय विधेयकों के बारे में विशेष उपबंध दिया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अनुच्छेद 117 का संबंध किससे है? तो ये संबंधित है वित्त विधेयक से। ऐसा विधेयक जो आय अथवा व्यय से संबंधित होता है उसको वित्त विधेयक कहा जाता है। प्रत्येक धन विधेयक वित्त विधेयक होता है, परंतु प्रत्येक वित्त विधेयक जो है धन विधेयक नहीं होता है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 117 वित्त विधेयक से संबंधित है। वित्त विधेयक को स्वीकृत या अस्वीकृत अथवा संशोधित करने का अधिकार संसद के निम्न सदन यानी कि लोकसभा को प्राप्त है। अगला प्रश्न है दोस्तों, जब राज्यसभा के उपसभापति को उसके पद से हटाने का संकल्प विचाराधीन हो तब उसका पीठासीन होने के संबंध में निम्न में से कौन सा अनुच्छेद होगा? तो ये अनुच्छेद बानवे होगा दोस्तों। भारतीय संविधान के अनुच्छेद बानवे के अंतर्गत जब राज्यसभा के सभापति या उपसभापति को उसके पद से हटाने का कोई संकल्प विचाराधीन हो तब उसका पीठासीन नहीं होगा और अनुच्छेद इक्यानवे के खंड दो के सभी उपबंध ऐसी प्रत्येक बैठक के संबंध में वैसे ही लागू होंगे जैसे वे उस बैठक में संबंधित लागू होते हैं जिसमें सभापति या उपसभापति अनुपस्थित हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस अनुच्छेद में कहा गया है कि राज्य का नीति निदेशक तत्व न्याय योग्य नहीं है? तो ये कहा गया है अनुच्छेद सैंतीस में। नीति निदेशक तत्वों का संविधान के भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से लेकर इक्यावन तक वर्णन किया गया है। नीति निदेशक तत्व आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं। इसके अनुसार जैसे जैसे राज्य के पास संसाधन बढ़ते जाएंगे, राज्य इन संसाधनों को जनता में वितरित करता जाएगा। इसलिए ये निदेशक तत्व राज्य पर बाध्यकारी नहीं बनाए गए हैं, अतः यह न्यायवाद योग्य नहीं है। क्योंकि जो ये राज्य के कर्तव्य हैं, इसलिए अनुच्छेद 36 में राज्य की परिभाषा बताई गई है। अनुच्छेद सैंतीस में कहा गया है कि ये न्याय योग्य नहीं है, अर्थात न्यायालय में प्रश्नगत दायर नहीं किया जा सकता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान के अनुसार दल बदल के आधार पर निर्भरता का उल्लेख है, तो ये दसवीं अनुसूची में उल्लेख है।
दल बदल अधिनियम भारतीय संविधान के दसवीं अनुसूची में है। यह बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम 1985 के माध्यम से लागू किया गया था और यह किसी राजनीतिक दल में दल बदल के आधार पर निर्वाचित अथवा पद संविधान में बावनवें संशोधन उन्नीस सौ पचासी ईस्वी के द्वारा जोड़ा गया है। दल बदल से संबंधित प्रावधानों में सदस्यों की अयोग्यता के लिए प्रावधान निर्धारित करता है। यहाँ पे अनुसूची और विषय दिया गया है दोस्तों। नौवीं अनुसूची में दिया गया है कि संविधान में यह अनुसूची प्रथम संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन द्वारा जोड़ी गई, जिसके अंतर्गत राज्य द्वारा संपत्ति, भूमि अधिग्रहण के अधिग्रहण की विधियों का उल्लेख है। इसमें सम्मिलित विषयों को न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है। आठवीं अनुसूची में दोस्तों भाषा के बारे में है। पांचवीं अनुसूची में अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन के बारे में जानकारी दी गई है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान के अनुसार मानव का दुर्व्यापार और बालाश्रम निषेध है, यह कौन से अनुच्छेद में उल्लेखित है? तो यह अनुच्छेद तेईस में उल्लेखित है। अनुच्छेद तेईस में दिया गया है मानव दुर्व्यापार और बेगार यानी कि बालाश्रम निषेध है। अनुच्छेद 24 में कारखानों में बच्चों के रोजगार पर रोक लगाया गया है, साथ ही 14 साल से कम उम्र के बच्चों को रोजगार पर भी रोक लगाती है। अनुच्छेद 25 जो है दोस्तों, यह अंतःकरण और धर्म के अबाध रूप से मान्य आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता देता है। वहीं अनुच्छेद 26 धार्मिक मामलों के प्रबंधन की स्वतंत्रता देता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में मूल कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है? तो ये अनुच्छेद इक्यावन के क में किया गया है। भारतीय संविधान के भाग चार के क में अनुच्छेद इक्यावन क में मूल कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है। मूल कर्तव्य सन 1976 में सरकार द्वारा गठित स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान में जोड़े गए थे। मूल संविधान में मूल कर्तव्यों की संख्या 10 थी। सन 2002 में छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा इसकी संख्या 11 कर दी गई। भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य की अवधारणा रूस के संविधान से ली गई है, ये भी आप ध्यान में रखेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा अनुच्छेद धार्मिक कार्यों के प्रबंधन की स्वतंत्रता से संबंधित है? तो ये अनुच्छेद 26 है, जो कि धार्मिक कार्यों के प्रबंधन की स्वतंत्रता से संबंधित है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 26 के अनुसार लोक व्यवस्था, सदाचार और स्वास्थ्य के अधीन रहते हुए प्रत्येक व्यक्ति को अपने धार्मिक विषयों के कार्यों को प्रबंधन करने की स्वतंत्रता प्राप्त है। अनुच्छेद 25 से 28 तक धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार वर्णित है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद के अनुसार उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य अथवा उसके कृत्यों का निर्वहन कर सकता है? तो ये है दोस्तों अनुच्छेद पैंसठ। भारतीय संविधान के अनुच्छेद पैंसठ के अनुसार राष्ट्रपति के पद में आकस्मिक रिक्त के दौरान या उसकी अनुपस्थिति में उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति के रूप में कार्य करेगा या उनके कृत्यों का निर्वहन करेगा। अनुच्छेद तिरसठ जो है दोस्तों, यह भारत का उपराष्ट्रपति से संबंधित है और अनुच्छेद चौसठ उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सभापति होगा, यह दिया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूची द्वारा स्वायत्तशासी जिला परिषदों की स्थापना का प्रावधान किया गया है? तो ये किया गया है छठी अनुसूची के द्वारा। भारत के मूल संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, 22 भाग तथा 8 अनुसूचियां थी। वर्तमान में बारह अनुसूचियां हैं। छठी अनुसूची जो है इसके तहत असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के जनजाति क्षेत्रों में प्रशासन के बारे में उपबंध दिया गया है। इसके लिए इसी अनुसूची में स्वायत्तशासी जिला परिषदों की भी स्थापना की गई है। तीसरी अनुसूची जो है दोस्तों, यह शपथ और प्रतिज्ञान के प्रारूप से संबंधित है। आठवीं अनुसूची भाषाओं से संबंधित है और दसवीं अनुसूची दल बदल की कानून से संबंधित। अगला प्रश्न है हमारा, संस्कृति और शिक्षा का अधिकार वर्णित है, तो ये अवर्णित है दोस्तों अनुच्छेद उनतीस और तीस में। संविधान के अनुच्छेद उनतीस व तीस के द्वारा नागरिकों को संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार दिए गए हैं। अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण अनुच्छेद उनतीस के अनुसार अल्पसंख्यकों को अपनी भाषा, लिपि या संस्कृति को सुरक्षित रखने का पूर्ण अधिकार है। अल्पसंख्यकों को अपनी शिक्षण संस्थाओं की स्थापना एवं प्रशासन का अधिकार अनुच्छेद 30 के अनुसार धर्म या भाषा पर आधारित सभी अल्पसंख्यक वर्गों को अपनी रुचि के अनुसार शिक्षण संस्थाओं की स्थापना और उनके प्रशासन का अधिकार है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएँ शामिल हैं? तो ये 22 भाषाएँ शामिल है दोस्तों। तो भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कुल 22 भाषाएँ दी गई है, जो भाषाओं के नाम भी दिए गए हैं यहाँ पर। तो संविधान के मूल रूप से जो है 14 भाषाएँ थी, अन्य आठ को निम्नलिखित संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है, इसको देख लेते हैं। इक्कीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ सड़सठ के द्वारा सिंधी भाषा को जोड़ा गया है दोस्तों, और इकहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली को जोड़ा गया है। बिरानवे संविधान संशोधन 2003 के द्वारा बोडो, डोंगरी, मैथिली और मैथिली और संथाली को जोड़ा गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियाँ हैं? तो कुल 12 अनुसूचियाँ हैं।
भारतीय संविधान में बारह अनुसूचियाँ हैं। जब भारतीय संविधान को उन्नीस सौ उनचास में अपनाया गया था तब इसमें केवल आठ अनुसूचियाँ थी, परंतु वर्तमान में संविधान संशोधन के साथ कुल बारह अनुसूचियाँ हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, राष्ट्रपति का अध्यादेश पारित करने की शक्ति वर्णित है, तो ये वर्णित है दोस्तों 123 में, अनुच्छेद 123 में। राष्ट्रपति के अध्यादेश पारित करने की शक्ति अनुच्छेद 123 में वर्णित है। इस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति के पास संसद के सत्र में न होने की स्थिति में विधि के निर्माण की तत्काल आवश्यकता होने की स्थिति में अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्राप्त है। अध्यादेश की शक्ति संसद द्वारा बनाए गए कानून के बराबर ही होती है और यह तत्काल लागू हो जाती है। अध्यादेश का प्रभाव संसद सत्र में शुरू होने के छह सप्ताह तक रहता रहता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद नागरिकता से संबंधित है? तो अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक ये जो है नागरिकता से संबंधित है। भारतीय संविधान का भाग दो में अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक में नागरिकता संबंधी प्रावधान है। अनुच्छेद पाँच जो है दोस्तों, ये जन्म से भारत का नागरिक होने का प्रावधान बताता है। अनुच्छेद छः में पाकिस्तान से अव्रजन यानी माइग्रेट करके आने वालों की नागरिकता का प्रावधान दिया गया है। अनुच्छेद सात में भारत से पाकिस्तान के प्रव्रजन करने वाले व्यक्तियों की नागरिकता का प्रावधान है। अनुच्छेद आठ में भारत में जन्मा हो परंतु विदेश में रहता हो से संबंधित नागरिकता का प्रावधान है। अनुच्छेद नौ में विदेशी राज्य की नागरिकता लेने पर भारत की नागरिक न रहने के संबंधित प्रावधान है। अनुच्छेद दस में नागरिकता के अधिकारों की निरंतरता से संबंधित प्रावधान है। और अनुच्छेद ग्यारह जो है यह संसद द्वारा नागरिकता के अधिकार को नियंत्रण करने के लिए कानून बनाने का प्रावधान है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक को परिभाषित किया गया है? तो यह अनुच्छेद 110 के एक में परिभाषित किया गया है। धन विधेयक को संविधान के अनुच्छेद 110 के एक द्वारा परिभाषित किया गया है। ऐसे विधेयक जिसमें सरकार के खर्चों से संबंधित प्रावधान होते हैं उन्हें धन विधेयक कहा जाता है। संविधान में संसद द्वारा धन विधेयक को पारित करने से संबंधित एक विशेष प्रक्रिया निहित है तथा उसे पारित करने के लिए अनुच्छेद 109 के तहत विशेष प्रक्रिया का प्रावधान किया गया है। लोकसभा में पारित होने के उपरांत उसे राज्यसभा में विचारार्थ के लिए भेजा जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों को अपनी रुचि के शिक्षा संस्थान को स्थापना और प्रशासन करने का अधिकार है? तो ये अधिकार जो है तीस के एक में दिया गया है दोस्तों।
तीस के एक में दिया गया है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 30 के एक में अल्पसंख्यकों को अपनी रुचि के शिक्षण संस्थान की स्थापना और प्रशासन करने का अधिकार है। अनुच्छेद 29 के एक में नागरिकों के सामूहिक अधिकार की रक्षा करता है। अनुच्छेद 29 का दो नागरिकों के व्यक्तिगत सम्मान और अधिकार से संबंधित है। अनुच्छेद 30 का दो है अल्पसंख्यकों के वर्गों के संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकारों की पुष्टि करता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची राज्यसभा में राज्यों और संघ राज्य क्षेत्र के स्थान आवंटन से संबंधित है? तो यह है चौथी अनुसूची। भारतीय संविधान की चौथी अनुसूची राज्यसभा में राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों के स्थान आवंटन से संबंधित है। तीसरी अनुसूची जो है दोस्तों, तीसरी अनुसूची इसमें विभिन्न पदाधिकारियों, मंत्री, उच्चतम एवं उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों द्वारा पद ग्रहण के समय ली जाने वाली शपथ का उल्लेख है। पांचवी अनुसूची में इसमें जो है विभिन्न अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजाति के प्रशासन और नियंत्रण के बारे में उल्लेख है। छठी अनुसूची इसमें असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों में जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन का प्रावधान है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का संबंध है। तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का संबंध संविधान संशोधन से। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का संबंध संविधान संशोधन से है। भारतीय संविधान के भाग 20 के अंतर्गत अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संविधान को संशोधित करने की शक्ति प्रदान की गई है। भारतीय संविधान में तीन प्रकार से संशोधन किया जा सकता है। पहली है साधारण बहुमत द्वारा, दूसरा विशेष बहुमत द्वारा और तीसरा विशेष बहुमत तथा राज्यों के अनुमोदन से। संविधान संशोधन के लिए विधेयक संसद के किसी भी सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत का अनुच्छेद छप्पन जो है ये किससे संबंधित है? ये संबंधित है भारत के राष्ट्रपति के कार्यकाल के प्रावधान से। भारतीय संविधान का अनुच्छेद छप्पन में राष्ट्रपति की पदावधि पद ग्रहण की तारीख से पाँच वर्ष तक का उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद चौवन में राष्ट्रपति का निर्वाचन, अनुच्छेद बहत्तर क्षमादान, दंडादेश और निलंबन, परिहार या लघुकरण की राष्ट्रपति की शक्ति, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन राज्य के संवैधानिक तंत्र के विफल हो जाने की दशा में राष्ट्रपति शासन का उपबंध करता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भाषण और अभिव्यक्ति का अधिकार प्रदत्त है, तो ये अनुच्छेद 19 के द्वारा प्रदत्त है।
भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 में भाषण और अभिव्यक्ति का अधिकार प्रदत्त है। इसमें वाक स्वतंत्रता आदि विषय कुछ अधिकारों के संरक्षण प्रदान किया गया है। अनुच्छेद 15 में धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध किया गया है। अनुच्छेद 20 में अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण है। अनुच्छेद 21 प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण का प्रावधान करता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के संविधान में चुनाव प्रणाली का प्रावधान किस अनुच्छेद में किया गया है? तो ये अनुच्छेद 324 से तीन सौ उनतीस में किया गया है। भारतीय संविधान के भाग 15 में अनुच्छेद 324 से 29 के तहत 324 से तीन सौ उनतीस के तहत भारत में चुनावी प्रणाली की प्रक्रिया का प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद 324 के तहत चुनाव का नियंत्रण, निर्देशन तथा पर्यवेक्षण चुनाव आयोग द्वारा किया जाएगा। वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त जो हैं राजीव कुमार हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के राष्ट्रपति को किस अनुच्छेद के तहत मौलिक अधिकारों के प्रवर्तन के निलंबन का अधिकार प्राप्त है? तो ये अनुच्छेद तीन सौ उनसठ के तहत है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ उनसठ के अनुसार भारत के राष्ट्रपति को आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकारों के प्रवर्तन के निलंबन तथा किसी भी अदालत को स्थानांतरित करने का अधिकार है। अगला प्रश्न है दोस्तों, उच्चतम न्यायालय की न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति किस अनुच्छेद के अंतर्गत आती है? तो ये आती है अनुच्छेद एक सौ सैंतीस के अंतर्गत। न्यायिक पुनरावलोकन न्यायिक न्यायपालिका की वह शक्ति होती है जिससे वह विधायिका द्वारा जारी किए गए कानूनों, कार्यपालिका द्वारा जारी किए गए आदेशों तथा प्रशासन के कार्यों की जांच कर सकती है। यह शक्ति सर्वोच्च न्यायपालिका को भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ सैंतीस के द्वारा प्रदान की गई है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान में कुल कितने भाग हैं? तो भारतीय संविधान में कुल 22 भाग हैं दोस्तों। भारतीय संविधान जो है 22 भागों में विभाजित है तथा इसमें तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद तथा 12 अनुसूचियां हैं। संविधान सभा के दो सौ चौरासी सदस्यों ने 24 जनवरी 1950 को दस्तावेज पर हस्ताक्षर किए, जिसमें 15 महिलाएं भी शामिल थी। इसके पश्चात 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान पूर्ण रूप से अस्तित्व में आया। इसका निर्माण करने में दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन का समय लगा।
अगला प्रश्न है, मत यानी वोट देने का अधिकार भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में आता है? तो ये अनुच्छेद 326 में आता है दोस्तों। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 326 में प्रावधान है कि लोकसभा और प्रत्येक राज्य की विधानसभा के चुनाव वयस्क मताधिकार के आधार पर होंगे। व्यक्ति जिसकी आयु 18 वर्ष या इससे अधिक है उसे मत देने का अधिकार है। भारतीय संविधान के अनुसार मताधिकार एक संवैधानिक अधिकार है। इकसठवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ नवासी में मतदान की आयु जो है 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी। भारतीय संविधान को अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान को अनुसूची 6 में किन किन राज्यों को शामिल किया गया है? तो यहाँ पे के होगा दोस्तों। तो इसमें असम, त्रिपुरा, मेघालय और मिजोरम को शामिल किया गया है। भारतीय संविधान की अनुसूची 6 में चार राज्यों के आदिवासी क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित प्रावधान है। वे चार राज्य जो है असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम है। इससे संबंधित अनुच्छेद 244 का 2 और 275 का 1 है। अगला प्रश्न है, पंचायतों को सुपुर्द विषयों की सूची है, ये ग्यारहवीं अनुसूची में है। ग्यारहवीं अनुसूची जो है यह अनुसूची संविधान के तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बिरानवे द्वारा जोड़ी गई है। इसमें पंचायती राज संस्थाओं के कार्य करने के लिए 29 विषय प्रदान किए गए हैं। बारहवीं अनुसूची जो है यह अनुसूची चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे द्वारा जोड़ी गई है। इसमें शहरी क्षेत्रों के स्थानीय स्वशासन संस्थाओं का कार्य करने के लिए 18 विषय प्रदान किए गए हैं। सातवीं अनुसूची जो है इसमें केंद्र राज्य के बीच शक्तियों के विभाजन से संबंधित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हमारे संविधान के किस अनुच्छेद में पर्यावरण का संरक्षण एवं संवर्धन उपबंधित है? तो यह है 48 के क में। राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत का वर्णन संविधान के भाग चार में अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक किया गया है। अनुच्छेद 48 के क के अंतर्गत पर्यावरण के संरक्षण व संवर्धन, वन तथा वन्य जीवों की रक्षा के प्रावधान का उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद 48 जो है दोस्तों कृषि और पशुपालन के संगठन के बारे में बताता है और अनुच्छेद 47 लोगों के पोषाहार और जीवन स्तर को ऊपर उठाने तथा मादक पदार्थों के प्रतिषेध के बारे में बताता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान में सार्वजनिक वयस्क मताधिकार की व्यवस्था किस अनुच्छेद में उल्लेखित है? तो ये अनुच्छेद 326 में उल्लेखित है।
भारतीय संविधान में सार्वजनिक वयस्क मताधिकार की व्यवस्था अनुच्छेद 326 में उल्लिखित है। पूर्व में मतदान की आयु 21 वर्ष थी, जो कि इकसठवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी द्वारा घटाकर 18 वर्ष कर दी गई। संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने किस अनुच्छेद को संविधान का हृदय एवं आत्मा कहा? तो ये कहा है अनुच्छेद 32 को। संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने अनुच्छेद 32 को संविधान का हृदय एवं आत्मा कहा है। अनुच्छेद 32 के अंतर्गत संवैधानिक उपचारों के अधिकार का उल्लेख है। संविधान में उच्चतम न्यायालय एवं उच्च न्यायालय को मूल अधिकारों के संरक्षण के लिए पांच प्रकार की रिट जारी करने का अधिकार दिया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, सर्वोच्च न्यायालय को संविधान के किस अनुच्छेद समूह से न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति प्राप्त होती है? तो ये प्राप्त होती है अनुच्छेद 13 के दो सौ इक्यावन से दो सौ चौवन से। सर्वोच्च न्यायालय की न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति संविधान के मूल ढांचे का हिस्सा है, जिसे संसद भी कम नहीं कर सकती है, न ही छीन सकती है। सर्वोच्च न्यायालय को संविधान के अनुच्छेद 13, 32, 132 और दो सौ इक्यावन तथा दो सौ चौवन से न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति प्राप्त होती है। न्यायिक पुनरावलोकन का प्रावधान संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, अनुच्छेद 19 के अंतर्गत कौन सा स्वतंत्रता का अधिकार नहीं है? तो ये वैयक्तिक स्वतंत्रता का अधिकार नहीं है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 के अंतर्गत छह प्रकार के वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार वर्णित है, जो निम्नलिखित है। 19 का एक का क में दिया गया है भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार। एक के ख में शांतिपूर्ण एवं हथियार रहित सम्मेलन का अधिकार है। 19 का एक का ग जो है संगम, संघ और सहकारी समिति बनाने का अधिकार देता है। 19 का एक का घ जो है भारत के राज्य संघ में आबाद संचरण का अधिकार देता है। 19 का एक का अंगौ जो है भारत के किसी भाग में निवास करने व बस जाने का अधिकार देता है। 19 का एक का छह जो है यह कोई वृत्ति, आजीविका, व्यवसाय या व्यापार करने का अधिकार देता है। अतः अनुच्छेद 19 के अंतर्गत वैयक्तिक स्वतंत्रता का अधिकार सम्मिलित नहीं है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान में गणना की दृष्टि से कुल कितने अनुच्छेद हैं? तो ये चार सौ अड़सठ अनुच्छेद हैं। वर्तमान रूप से भारतीय संविधान में कुल तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद 22 भागों में विभाजित हैं और 8 अनुसूचियां, सॉरी सर, मूल रूप से भारतीय संविधान में कुल तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद 22 भागों में विभाजित और 8 अनुसूचियां थी, किंतु विभिन्न संशोधनों के परिणाम स्वरूप वर्तमान में इसमें कुल चार सौ अड़सठ अनुच्छेद 25 भागों में विभाजित और 12 अनुसूचियां हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है भारत की भाषाओं से। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची भारत की राज्य भाषाओं से संबंधित है। संविधान की आठवीं अनुसूची में 22 भाषाओं का उल्लेख है। संविधान की आठवीं अनुसूची में मूल रूप से 14 भाषाएं ही थी। तो दोस्तों, इस क्लास में हमने चार चैप्टर्स को कंप्लीट कर लिया है और इसके अगले पार्ट्स के साथ मैं जल्द ही आऊँगा। तो अगर मैं एक साथ वीडियो बनाता तो वो छः घंटे का बनता दोस्तों, तो वो ना आपके लिए सुविधा सुविधाजनक होता, ना ही मेरे लिए सुविधाजनक होता। इसका नेक्स्ट पार्ट बहुत जल्द ही आएगा दोस्तों, तो आप वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.